5 exercise 8.1 से देखे गिवेन से 13 by 12 calculate all other trigonometric ratio आपकी से की value दी हुई है और इससे आपको बाकी के जो trigonometric ratio होते उसको find कर लेना बाकी के कौन-कौन होंगे सेक दिया है पहले साइन, कौस, 10, साइन का अपोजिट, कौस, कौस का अपोजिट सेक जो हमें दिया हुआ है और कौट का अपोजिट, 10 का अपोजिट, कौट तो चली हम यहाँ पे question स्टार्ट करते हैं जो हमें दी हुई है value सेक ठीटा is equal to 13 by 12, आपको पता होना चाहिए सेक में क्या क्या चीज होता है, किसमें रिलेशन होता है, सेक में ह का रिलेशन होता है, और बी का रिलेशन होता है आकिंट में, तो जब कॉस्ट की बात करें, तो कॉस्ट में क्या होता है? तो सिक में क्या होगा? एच बाई बी, तो हमारा एच और ये बी दिया हुआ है. ठीक है ना, बी की जरुरत होगी ना, बागी के ट्रिक्नोमेट्रिकल रेशियो में फाइंड करने के लिए सो हम P find करने के लिए क्या करेंगे H square is equal to P square plus B square H की value आपको पता है आपका 13 square P की value थो हमें find करनी है and B is equal to 12 square 169 minus 144 is equal to P square is equal to 25 is equal to P square and P is equal to 5 P आपका पता चल गया clear अब हमें बाकी के trigonometrics के जो है हमें find करना है तो आप देखें यहाँ पे पहले हम sign की बात करते है sign theta is equal to क्या हो जागा P by H होता है ना बंडित बद्री परशाद हर हर बोल वो आप माइंड में हमें इसा रखते हैं P आपकी 5 है and H की अगर हम बात करें तो H हमारा कितना था 13 इसी तरह cos की बात करें cos theta तो जाएड सी बात है sick आपको पता है तो cos भी हो जाएगा क्योंकि इस एक cos का opposite या cos से का opposite होता है so B by H B हमारा है 12 और H 13 इसी तरह हम 10 की बात करें 10 theta में क्या हो जाता है P by B P हमारा है और डी 5 हमने लाया है और B हमारा 12 sign का opposite होता है cos theta so cos इसका हम लिख देंगे opposite P H by P so हमारा 13 by 5 again आप देखना sick तो आपको पता ही है दिया हुआ है फिर भी मैं आपको लिख दे रहा हूं ताकि सुन्दर लगे देखने में H by B H हमारा क्या है 13 और B हमारा है 20 again cot cot किसका होता है opposite 10 का होता है yes so B by P B की वैलू हमारा है कितना 12 और B की वैलू 5 so this is your answer clear